OTT प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुई फिल्मों की खास बात यह है कि इन्हें आप अपने घर में बैठकर अपने समय सुविधा अनुसार कभी भी देख सकते हैं। इसमें वक्त की पाबंदी नहीं है। आप अपने बाकी के काम करते करते भी इन्हें देख सकते हैं या कुछ हिस्सा पहले फिर कुछ हिस्सा बाद में भी देख सकते हैं। लेकिन Theater यानी बड़े पर्दे पर फिल्म को देखने का एक अलग मजा होता है जिसे आप अपने फोन पर महसूस नहीं कर सकते। ये तो बात हुई दर्शकों के नजरिए से, लेकिन अगर फिल्म मेकर्स के नजरिए से भी देखें तो भले ही प्रोड्यूसर्स को OTT प्लेटफॉर्म पर फिल्म रिलीज करके सेफ जोन मिल जाता है जहां उनको नुकसान नहीं होगा, लेकिन बावजूद इसके जो फिल्में इन प्रोड्यूसर्स ने Theater को ध्यान में रखकर बनाई है उन्हें वो Theater में ही रिलीज करने के पक्ष में रहते हैं। फिल्म मेकर्स अच्छे से जानते हैं कि Theater में कमाई के पॉइंट ऑफ व्यू से रिस्क फैक्टर तो जरूर है, लेकिन उनकी फिल्म को बनाने की मेहनत को सही ढंग से Theater द्वारा ही लोगों के सामने पेश किया जा सकता है। जल्दी ही हिंदी सिनेमा में तीन बड़ी फिल्में रिलीज के लिए तैयार हैं, Radheshyam, KGF chapter 2 और टॉलीवुड की ट्रिपल आर। तीनों ही फिल्में हाई बजट में बनी हैं जिनमें वीएफएक्स का बेहतरीन काम दिखाया गया है। ऐसे में फिल्मों में किए गए मेहनत को मोबाइल फोन पर जज किया जाना ठीक नहीं है। इन सभी फिल्मों के प्रोड्यूसर्स का मन है कि फिल्म में उच्च कोटि का वीएफएक्स है जिसे केवल बड़े पर्दे पर ही महसूस किया जा सकता है, इसलिए हम अपनी फिल्मों को OTT प्लेटफॉर्म पर रिलीज ना करके Theater में ही रिलीज करेंगे। वहीं ब्रह्मास्त्र फिल्म के लिए भी करण जौहर की यही राय है। उनका भी यही कहना था कि उन्होंने फिल्म में जिस तरह का वीएफएक्स का इस्तेमाल किया है वो केवल बड़े पर्दे के लिए है। आपको बता दें, ये सारी बहुचर्चित फिल्में हैं जिनका लोगों को बेसब्री से इंतजार है। ऐसे में OTT प्लेटफॉर्म्स इन फिल्मों को खरीदने के लिए मोटी रकम लिए बैठे हैं, लेकिन इन सभी फिल्म मेकर्स ने अपनी मंशा साफ कर दी है कि वो अपनी फिल्मों को Theater में ही रिलीज करेंगे, भले इसके लिए उन्हें थोड़ा और इंतजार करना पड़े। इसी प्रकार की तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।